स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम करेंगे क्लास 9th का हिंदी मीडियम का हमारा चैप्टर चल रहा था गति। इससे पीछे वाली वीडियोस में हमने गति के जो जो चैप्टर गति है एट्थ आपका एनसीईआरटी बुक का, उसके टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन किए थे। इस वीडियो में हम स्टूडेंट चैप्टर गति के एट्थ के एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। स्टूडेंट जो आपका पेज नंबर 124 124 पर है। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक एथलीट वृत्तीय रास्ते जिसका व्यास 200 मीटर है का एक चक्कर 40 सेकंड में लगाता है। दो मिनट 20 सेकंड के बाद वह कितनी दूरी तय करेगा और उसका विस्थापन क्या होगा? देखिए स्टूडेंट, कह रहा है कि एक एथलीट को स्पोर्ट्स पर्सन है, वो क्या करता है, एक वृत्तीय रास्ता, इस तरह का एक वृत्तीय रास्ता है, उसका जो एक चक्कर जो है ना, जो वृत्तीय रास्ता है उसका व्यास 200 मीटर दिया हुआ है स्टूडेंट, 200 मीटर व्यास दिया हुआ है, उसका वो एक चक्कर जो है ना वो 40 सेकंड में लगाता है। तो कह रहा है दो मिनट 20 सेकंड के बाद वो कितनी दूरी तय करेगा ये बताना है और उसका विस्थापन क्या होगा ये कैलकुलेट करना है आपको। तो लिख लीजिए वृत्तीय पथ का व्यास कितना स्टूडेंट दिया हुआ 200 मीटर, एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लगता है उसको 40 सेकंड। तो दो मिनट बीस बीस सेकंड बाद वो कितनी दूरी तय करेगा? तो सबसे पहले देख लीजिए कि दो मिनट बीस सेकंड बाद वो कहाँ होगा या फिर उसके कितने चक्कर कंप्लीट हो जाएंगे स्टूडेंट। दो मिनट बीस सेकंड में को पूरे सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए, वन फोर्टी, एक सौ चालीस सेकंड आ जाएगा। आपको पता है कि एक चक्कर जो है वो चालीस सेकंड में लगाता है, तो दो चक्कर कितने में लगाएगा 80 सेकंड में, तीन चक्कर कितने में 120 सेकंड में, और वो कितने सेकंड चला था 140, यानी 20 सेकंड और बच गए, तो वो 20 सेकंड और में क्या हाफ चक्कर और लगाएगा, यानी कि साढ़े तीन चक्कर लगा लेगा वो 140 सेकंड में स्टूडेंट। अब हमें बताना है कि साढ़े तीन चक्कर में कितनी दूरी उसने तय की। तो साढ़े तीन चक्कर में कितनी दूरी तय की ये निकालने के लिए आपको क्या पता होना चाहिए, वृत्तीय पथ की परिधि पता होना चाहिए, यानी कि उसने कितनी दूरी तय कर ली, यानी कि अगर यहाँ तक ए से चला और वापिस ए तक आ गया, एक चक्कर पूरा हो गया ना। अब इस एक चक्कर में उसने कितनी दूरी तय की वो है इस वृत्त की परिधि कितनी है, ठीक है, और इसकी जो परिधि है वो एक चक्कर के बराबर है। तो पहले हम इस वृत्तीय पथ की परिधि निकाल लेंगे। फॉर्मूला होता है student two pi R, two pi का वैल्यू बाईस बटे सात रख दिया, आर, आर यानी कि व्यास दिया हुआ था ना इसने 200 मीटर, व्यास अगर 200 मीटर होता है तो आर किस तरह से निकालते हैं, 200 बटे में दो कर दीजिए, इसका हाफ होगा, ठीक है। तो 200 का हाफ कितना होता है 100, तो आर की जगह हमने 100 ले लिया, 100 ले लिया। इसके बाद इसको सोल्व करेंगे तो चौवालीस सौ बटे में सात मीटर आ गया, यानी कि एक चक्कर, एक चक्कर जब लगाएंगे ना तो एक चक्कर में तय की गई दूरी आ गई चौवालीस सौ बटे सात मीटर। इसके बाद यानी कि हमने कितने चक्कर लगाए यहाँ पे, साढ़े तीन चक्कर हुए थे इसके, तो एक चक्कर में इतनी दूरी तय करता तो साढ़े तीन चक्कर में कितनी करेगा, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए इसके, इससे चौवालीस सौ बटे सात इंटू में थ्री पॉइंट फाइव पॉइंट को हटा हुए बटे में आएगा दस, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये फाइव पे जाएगा और आपका जो है कट के आंसर आएगा बाईस सौ मीटर। यानी कि उसने जो साढ़े तीन चक्कर में कुल दूरी तय किया वो आपका आ गया बाईस सौ मीटर, ठीक है। इसके बाद विस्थापन भी बताना था स्टूडेंट। विस्थापन क्या होता है? दो बिंदुओं के बीच, दो बिंदु कौन से? अंतिम, सॉरी प्रारंभिक और अंतिम बिंदु होते हैं दो, दोनों बिंदुओं के बीच जो शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ होता है ना वो विस्थापन होता है। तो देखिए यहाँ से चलना स्टार्ट किया था, एक चक्कर, दो चक्कर, तीन चक्कर, उसके साढ़े तीन चक्कर हुए थे। साढ़े तीन चक्कर पे वो कहाँ होगा? बी पोजीशन पर होगा। यानी कि ये तो हो गया प्रारंभिक बिंदु, ये हो गया उसका अंतिम बिंदु, और इन दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा है? ये वाला, जो किसके बराबर है हमें पता है व्यास के, और व्यास कितना? 200 मीटर। तो आपका विस्थापन कितना आ जाएगा? 200 मीटर आ जाएगा स्टूडेंट। तो ये था आपका क्वेश्चन फर्स्ट। इसके बाद है second question student. Second question में क्या कह रहा है कि 300 मीटर सीधे रास्ते पर जोसेफ जॉगिंग करता हुआ 2 मिनट 50 सेकंड में एक सिरे से ए से दूसरे सिरे बी पर पहुंचता है और घूमकर एक मिनट में 100 मीटर पीछे बिंदु सी पर पहुंचता है। जोसेफ की औसत चाल और औसत वेग क्या होंगे? देखिए स्टूडेंट, आप क्वेश्चन को अच्छे से समझिए, आपको समझ नहीं आ रहा क्वेश्चन दो तीन बार पढ़िए अच्छे से। इसके बाद देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एक जोसेफ है, कोई किसी कोई लड़का है, वो क्या करता है, एक बिंदु ए से चलना स्टार्ट करता है और बी तक जाता है स्टूडेंट। यानी ए से बी तक का डिस्टेंस दिया हुआ है 300 मीटर, वो 300 मीटर का डिस्टेंस 2 मिनट 50 सेकंड में कवर कर लेता है। इसके बाद वो क्या करता है, बी से वापस बिंदु सी पर आता है, पीछे की तरफ 100 मीटर पीछे की तरफ आता है, और ये वाला यानी कि बी से सी तक 100 मीटर का रास्ता है वो एक मिनट में कवर कर लेता है स्टूडेंट। तो आपको बताना है, एक तो बताना है औसत चाल और औसत वेग बताना है, यानी कि सिरा ए से लेके बिंदु बी के बीच में, यानी इसने ए से बी के बीच में जो औसत चाल आएगा, इसका औसत वेग आएगा, वो बताना है। एक बताना है ए से सी के बीच में उसका औसत चाल और औसत वेग। तो हम स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट पार्ट करेंगे इसका पहले औसत चाल और औसत वेग। बिंदु ए से ए से बी तक उसकी औसत चाल क्या थी, औसत वेग क्या था। औसत चाल निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, कुल दूरी बटे में कुल समय स्टूडेंट, और कुल दूरी ए से बी तक उसने कुल कितनी दूरी तय की, 300 मीटर का रास्ता दिया हुआ 300 मीटर दूरी तय की, और कितना समय लगा 300 मीटर दूरी तय करने में उसको, 2 मिनट 50 सेकंड। इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए, 170 सेकंड आ जाएगा, और इसको जब काटेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 1.76 मीटर पर सेकंड स्टूडेंट। इसके बाद हमें क्या निकालना है, औसत वेग। औसत वेग का फॉर्मूला कुल विस्थापन बटे में कुल समय। तो यहाँ ए से बी तक का बीच में कुल विस्थापन कितना हुआ, विस्थापन क्या होता है, प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच का बिल्कुल सीधा रास्ता, सीधा रास्ता में ऑलरेडी दिया हुआ है। इसका मतलब ये जो रास्ते का डिस्टेंस हमें दिया हुआ है 300 मीटर, वो इसका विस्थापन है। तो कुल विस्थापन 300 मीटर, कुल समय कितना लगा, कुल समय भी दिया हुआ 170 सेकंड, तो हमारा आंसर आ जाएगा 1.76 मीटर पर सेकंड। तो इस प्रकार जो फर्स्ट पार्ट है इसके अंदर औसत चाल और औसत वेग आपका बराबर रहता है स्टूडेंट।
इसके बाद हमें बताना है बिंदु ए से सी तक का, यानी बिंदु ए से सी तक का औसत चाल और औसत वेग। पहले निकालते हैं औसत चाल। औसत चाल का सूत्र क्या होता है? कुल दूरी बटे में कुल समय। कुल दूरी कितनी आती है स्टूडेंट, यानी ए से सी तक उसने कुल कितनी दूरी तय कर ली, वो आता है कितना दूरी तय किया, यानी कि ए से ए से बी तक, यानी ए बी डिस्टेंस प्लस में कितना वापिस आया बी से सी तक, यानी कि B C, A B plus B C उसने कुल दूरी तय किया। और कुल टाइम कितना लगा, यहाँ देखिए यहाँ से यहाँ तक तो उसको लगा था 170 सेकंड और वापस जाने में एक मिनट यानी कि 60 सेकंड, तो आपका यहाँ कुल दूरी आ गया, यहाँ कुल समय आ गया। कर दीजिए टोटल 300 है, ये बी सी जो है वो कितना है 100 है, तो 300 प्लस 100 कितना हो जाएगा 400 हो जाएगा। 170 प्लस 60 सेकंड कितना 230 सेकंड हो जाएगा। काटोगे तो 1.74 मीटर पर सेकंड आ जाएगा। ये इसकी औसत चाल आ गई स्टूडेंट। इसके बाद है औसत वेग। औसत वेग का फॉर्मूला कुल विस्थापन बटे में कुल समय। तो कुल विस्थापन कितना स्टूडेंट, विस्थापन क्या होता है, विस्थापन होता है दो बिंदुओं के बीच कम से कम दूरी, और दो बिंदु कौन से, प्रारंभिक और अंतिम बिंदु। तो ये प्रारंभिक बिंदु है, यहाँ से चलना स्टार्ट किया, यहाँ पे जाके रुक गया, अंतिम बिंदु, दोनों के बीच की दूरी कितनी होगी, दोनों के बीच दूरी देखिए ये पूरा 300 था, ये 100 डिस्टेंस कवर करके वापस इधर आ गया, यानी कि ये वाला डिस्टेंस कितना 200, 200 मीटर स्टूडेंट। तो कुल विस्थापन आपका आ गया 200 मीटर। कुल समय कितना लगा स्टूडेंट, 170 सेकंड यहाँ लगे, 60 सेकंड यहाँ लगे, 230 सेकंड। तो आपका जो औसत वेग है वो आ जाएगा 0.87 मीटर पर सेकंड। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन स्टूडेंट। इसके बाद हम पढ़ते हैं next three third question student. Third question में क्या दिया हुआ है, देखिए थर्ड क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले तो। अब्दुल गाड़ी से स्कूल जाने के क्रम में औसत चाल को 20 किलोमीटर पर हावर पाता है। उसी रास्ते से लौटते समय वही वहाँ भीड़ कम होने की वजह से उसका औसत चाल जो है वो 40 किलोमीटर पर हावर होता है। तो अब्दुल की इस पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल बताइए। देखिए स्टूडेंट बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि एक अब्दुल है, उसका घर है, घर से वो जब स्कूल जाता है ना, गाड़ी लेके जाता है स्टूडेंट। देखिए बड़ा कमाल है ना, घर से स्कूल जो है ना वो गाड़ी लेके जाता है और उस गाड़ी का औसत चाल कितना है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा है स्टूडेंट। और इसके बाद क्या होता है, स्कूल से वापस घर आता है स्टूडेंट, तब आते टाइम उसका औसत चाल कितना रहता है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहता है स्टूडेंट। तो आपको बताना है इस पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या है। और आपको ये अच्छे से पता है कि औसत चाल निकालने का फॉर्मूला होता है कुल दूरी बटे में कुल समय। तो हमें यहाँ पे पहले कुल दूरी निकालना पड़ेगा, फिर कुल समय निकालना पड़ेगा। इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे तो हमारा औसत चाल आ जाएगा। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं, कुल दूरी निकालते हैं। तो देखिए मान लीजिए कि उसका घर जो घर और जो स्कूल है उनके बीच में का जो डिस्टेंस है ना वो एक्स है स्टूडेंट। अगर एक तरफ का डिस्टेंस एक्स है तो अगर घर से स्कूल, स्कूल से वापस घर आएगा, डिस्टेंस कितना हो जाएगा, x plus x, two x kilometre हो जाएगा स्टूडेंट। इसके बाद कुल समय निकालना है। अब देखिए कुल समय निकालने के लिए आप क्या करोगे, पहले तो ये समय निकालोगे आप कि वो घर से स्कूल जाता है तो कितना टाइम लगता है और स्कूल से वापस घर आता है तो कितना टाइम। तो एक तरफ के टाइम को टी वन मानते हैं, दूसरे तरफ के टाइम को टी टू मानते हैं। दोनों अलग अलग आएंगे, क्यों? क्योंकि देखिए उसका चाल भी देखिए जाते टाइम चाल जो है स्पीड है वो कम रहता है, आते टाइम जो है उसका स्पीड जो है वो ज़्यादा रहता है। तो पहले टी वन निकालेंगे। तो देखिए फॉर्मूला क्या होता है, दूरी बटे में चाल। क्यों? क्योंकि देखिए चाल का फॉर्मूला दूरी बटे समय, और यहाँ से समय को अकेला छोड़ दो, समय निकालना हो तो समय इस तरफ आ जाएगा, चाल इस तरफ आ जाएगा। तो समय बराबर कितना होगा, दूरी बटे चाल। दूरी कितना कवर करता है, जाते टाइम की बात कर रहे हैं एक्स, और जाते टाइम उसका चाल कितना रहता है 20 किलोमीटर प्रति घंटा स्टूडेंट। तो एक्स बटे बीस हावर या घंटा आपका आ गया टाइम टी वन स्टूडेंट। इसी तरह से टी टू निकाल लेंगे, दूरी बटे में चाल, आते टाइम दूरी कितनी कवर करता है एक्स किलोमीटर, और चाल कितनी रहती है 40 किलोमीटर प्रति घंटा, तो एक्स बटे में 40 घंटा आपका आ गया टाइम टी टू। अब क्या करना है, कुल समय निकालना है। कुल समय कैसे निकालते हैं, T one plus T two, इन दोनों टाइम्स को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, एक्स बटे में ट्वेंटी प्लस में एक्स बटे में फोर्टी, तो आपका यहाँ से आ जाएगा two x plus x upon में फोर्टी, और ये आ जाएगा थ्री एक्स अपॉन में फोर्टी हावर, यानी कि ये कुल समय आ गया स्टूडेंट। अब हमारे पास कुल दूरी है, कुल समय है, तो औसत चाल निकाल लेंगे स्टूडेंट। पुट कर दीजिए इस फॉर्मूले में, कुल दूरी कितना टू एक्स, कुल समय कितना थ्री एक्स अपॉन में फोर्टी। इस तरह से आप इसको सोल्व करोगे, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा अस्सी बटे में तीन, और इसको सोल्व करोगे तो आ जाएगा छब्बीस पॉइंट छः सात किलोमीटर प्रति घंटा। ये आ गया आपका औसत चाल स्टूडेंट। तो ये था थर्ड क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं student, fourth question. Fourth question में क्या कहता है, कोई मोट-, मोटर बोट किसी झील में विरामावस्था से सरल रेखीय पथ पर तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर की नियत त्वरण से आठ सेकंड तक चलती है। इस समय अंतराल में मोटर बोट कितनी दूरी तय करती है? कह रहा है कि कोई मोटर बोट है वो विराम अवस्था से चलना स्टार्ट करती है। इसका मतलब ये हो गया कि उसका जो प्रारंभिक वेग है वो कितना है, जीरो है स्टूडेंट। इसके बाद वो एक नियत त्वरण से चलती है, यानी उसका त्वरण आ गया प्लस का, यानी स्पीड बढ़ रही है ना तो प्लस का रहेगा, तो आपका त्वरण ए आ गया तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और कितना टा-, कितने टाइम तक, एट सेकंड तक चलती है। तो आपको बताना है कि एट सेकंड बाद वो कितनी दूरी जो है वो तय कर लेगी। तो आपको पता है स्टूडेंट गति के तीन समीकरण होते हैं, उसमें से जो समीकरण होता है S is equal to U T plus half A T square. इस, इस फॉर्मूले को लगा के हम जो, जो दूरी है वो निकाल सकते हैं। एस क्या होता है, दूरी या विस्थापन होता है, तो S is equal to U zero है तो ये तो टर्म जीरो हो जाएगा, हाफ ए की जगह थ्री रख दिया, टी की जगह एट का स्क्वायर कर दिया, टी स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद क्या किया, ये टर्म जीरो होने के बाद हाफ बचा, थ्री बचा, सिक्सटी फोर और इसको हम सोल्व करेंगे तो नाइन्टी सिक्स मीटर आ जाएगा स्टूडेंट, जो कि क्या है आपका दूरी आ गया, एस आ गया। इसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन स्टूडेंट, किसी गाड़ी का चालक बावन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही कार में ब्रेक लगाता है तथा कार विपरीत दिशा में एक समान दर से त्वरित होती है। कार पाँच सेकंड में रुक जाती है। दूसरा चालक तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती हुई दूसरी कार पर धीमे धीमे ब्रेक लगाता है और दस सेकंड में रुक जाती है। तो एक ही ग्राफ पर पेपर द्वारा दोनों कारों के लिए चाल समय ग्राफ जो है वो बनाइए और उन्होंने कितनी दूरी तय की और कौन सी कार ने अधिक दूरी तय की ये आपको बताना है। तो स्टूडेंट ये जो क्वेश्चन है आप पहले हर एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, समझिए, आप वीडियो को रोक के क्वेश्चन को दो बार समझिए, पढ़िए, फिर देखिए किसने क्या पूछा है, क्या दे रखा है, उसके बाद आप वीडियो को देखिए और साथ में कॉपी पेन लेकर बैठिए ताकि आप साथ साथ जो है कर सको क्वेश्चन को जो मैं करवा रहा हूँ। करने के बाद आप एक बार करके देखिए और इसके बाद आप जब मन करे बिना वीडियो के भी कर सकते हैं स्टूडेंट। तो देखिए इसके बाद है जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें से आपको बता देते हैं। देखिए ये क्या कह रहा है, किसी कोई गाड़ी थी ना वो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गति कर रही थी और उसको ब्रेक लगाना पड़ गया अचानक। ब्रेक लगाने के बाद वो पाँच सेकंड में रुक जाती है। तो इसका ग्राफ बना लेते हैं स्टूडेंट। ग्राफ कैसे बनाते हैं, ये ग्राफ है, एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। एक्स एक्सिस के अलोंग इंडिपेंडेंट क्वांटिटी यानी समय लेते हैं, यहाँ पे हम चाल लेंगे। तो पहले गाड़ी के लिए स्पीड कितना था, यहाँ से स्टार्ट होता है, ओरिजिन है दस बीस तीस चालीस पचास साठ। तो पहले की कार के लिए स्पीड था बावन किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड था। एकदम से ब्रेक लगाया, ब्रेक लगा तो स्पीड क्या हो गया कम। देखिए ग्राफ इस तरह से हो रहा है, इसका मतलब स्पीड डिक्रीज हो रहा है। देखिए धीरे धीरे स्पीड कम हो रहा है, कम हो रहा है और स्पीड जीरो। और कितने टाइम बाद देखिए स्टूडेंट, पाँच सेकंड के बाद, यहाँ टाइम दिया हुआ है सेकंड के अंदर, तो पाँच सेकंड बाद आपका स्पीड जो है इस गाड़ी का जीरो हो जाता है। तो आपको बताना इस गाड़ी ने कितनी दूरी तय की। तो आपको पता है किसी कोई भी ग्राफ दिया हो ना किसी तरह का, जैसे ये आपका ग्राफ है इस तरह से कोई भी ग्राफ दिया हो, ये ग्राफ आपने जो समीकरण किए थे ग्राफीय विधि उसमें भी हमने किया था। तो ग्राफ का जो क्षेत्रफल होता है वो कौन सा होता है, ये जो ग्राफ की जो लाइन होती है ना इसके नीचे का जो क्षेत्रफल होता है ना, ये ग्राफ में क्या करता है, दूरी को शो करता है, दूरी बताता है स्टूडेंट। अगर आपका ग्राफ इस तरह का है, जैसे ये वाला ग्राफ इस तरह का है, तो ये जो दूरी, ये वाला जो क्षेत्रफल है ना वो दूरी को शो करता है स्टूडेंट। तो यहाँ भी देखिए पी ओ आर ये वाला है ना, ये वाला ग्राफ बना है, तो ये जो नीचे वाला इसका जो क्षेत्रफल है ये वाला, ये दूरी को शो करता है, यानी कि विराम अवस्था से पूर्व यानी कि वो गाड़ी रुकने से पहले ना कितनी दूरी तय करेगी, वो बराबर है किसके क्षेत्रफल के, पी ओ आर के, यानी कि पी ओ आर के क्षेत्रफल के बराबर। और ये क्या है, एक त्रिभुज है, तो हम त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला जानते हैं, लगा सकते हैं हाफ आधार गुना ऊंचाई। तो देखिए हाफ आधार यानी कि ये वाला आधार होता है, एक टाइम था इस तरफ टाइम था तो इसका वैल्यू कितना था फाइव सेकेंड, और ये हाइट हो गया इसका ऊंचाई हो गया, तो ऊंचाई कितना यानी कि चाल कितनी थी बावन किलोमीटर प्रति घंटा। इस फॉर्मूले से हमारे पास क्या आ जाता है, दूरी आ जाती है छत्तीस पॉइंट ग्यारह मीटर की दूरी जो है इसने तय की विराम अवस्था में आने से पहले। इसके बाद दूसरी गाड़ी की बात करते हैं स्टूडेंट। दूसरी गाड़ी का क्या था, तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही थी और ब्रेक लगाने के बाद इसका स्पीड धीरे धीरे कम हुआ कम हुआ और दस सेकंड के बाद स्पीड जीरो हो गया स्टूडेंट। तो इसके लिए ग्राफ ये होगा ओ क्यू और ये एस, ठीक है स्टूडेंट, ये वाला ग्राफ होगा और इसके ग्राफ का क्षेत्रफल ये होगा जो किसको शो करता है दूरी को। तो इसमें भी एक ट्रायंगल बना रहा है, यानी कि जो दूरी है वो किसके बराबर है, क्या वो एस के क्षेत्रफल के बराबर है। क्या वो एस एक ट्रायंगल है, त्रिभुज है, इसका क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, हाफ आधार गुना ऊंचाई। तो हाफ आधार कौन सा ये है, देखिए आधार यानी कि समय वाला टेन सेकंड का लिया टाइम तो टेन लिख लीजिए आधार की जगह। ऊंचाई कितना है, ऊंचाई यानी कि इसका स्पीड थर्टी किलोमीटर पर आवर था। इसको सोल्व कर लीजिए, जैसे आप इसको सोल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट इकतालीस पॉइंट छियासठ मीटर जो है इसने दूरी जो है वो तय की। तो इस वाली गाड़ी ने जो है ना ज़्यादा दूरी तय की, तो आप बता सकते हो कि ये वाला जो गाड़ी है उसने ज़्यादा दूरी तय की पहले वाली गाड़ी से। इसके बाद है सिक्स्थ क्वेश्चन स्टूडेंट्स, इस ग्राफ को देखकर ना आपको आंसर आंसर देना है इसके अंदर, क्वेश्चन के अंदर। ये यहाँ ग्राफ है किस किस के बीच में, दूरी और समय के बीच में। इस तरफ समय है, इस तरफ दूरी है स्टूडेंट। तो पहला है कि तीनों में से कौन सबसे तीव्र गति से गतिमान है, सबसे तीव्र गति से गतिमान कौन सा है, जो देखिए जो समय के साथ है ना ज़्यादा दूरी तय कर रहा है। तो समय के साथ ज़्यादा दूरी तय कौन कर रहा है, देखिए ये जो कर रहा है ना, जो ये वाला है वो देखिए समय के साथ साथ इस तरह से दूरी तय कर रहा है, ये वाला है इस तरह से कर रहा है और ये इस तरह से कर रहा है। यानी कि ये देखिए समय के साथ जो बी है ना वो समय के साथ ज़्यादा दूरी करते कर रहा है, जैसे जैसे इधर बढ़ता है समय बढ़ता जा रहा है और दूरी भी लगातार बढ़ती जा रही है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि जो बी है वो समय के साथ सबसे ज़्यादा गतिमान है। दूसरा है क्या ये तीनों किसी भी किसी भी समय सड़क के एक बिंदु पर होंगे, तीनों के तीनों किसी एक बिंदु पर मिलेंगे क्या? ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ये दो यहाँ मिल रहे हैं, ये दो यहाँ मिल रहे हैं, ये दो यहाँ, इकट्ठे जो है वो किसी बिंदु पर एक जगह नहीं मिलेंगे।
तो थर्ड है, जिस समय बी ए से गुजरती है उस समय सी कितनी दूरी तय कर लेता है। कह रहा है बी ए से गुजरती है, बी कहाँ है, ये वाला बी है, और जब ए से गुजरती है तो जो आपका सी है वो कितनी दूरी तय कर लेता है। तो देखिए इस यहाँ से गुजरती है, इसमें दूरी चार होता है और इससे ये जो बिंदु है वो इस चार से थोड़ा सा ऊपर है, तो यहाँ आ जाएगा सिक्स किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो तय कर लेता है सी। इसके बाद है जिस समय बी सी से गुजरती है, देखिए बी कहाँ है, ये वाला, सी कौन सा, ये वाला, बी सी से गुजरती है ना, बी ये वाला हो गया स्टूडेंट और सी ये वाला, हाँ ठीक है। जिस समय बी सी से गुजरती है उस समय तक वह कितनी दूरी तय कर लेता है, ये पूछ रहा है स्टूडेंट। तो कितनी दूरी तय कर लेता है भाई, सेम आ जाएगा यहाँ देखिए सिक्स किलोमीटर, यानी कि ये जो बिंदु है बी सी ये फोर से क्या है थोड़ा सा ऊपर है, यानी कि सिक्स किलोमीटर आ जाएगा। तो स्टूडेंट देखिए इससे पहले जो क्वेश्चन था ना ये वाला सी, इसके अंदर हम क्या पूछा इसने, जिस समय बी ए से गुजरती है, बी ए से गुजरती है ये पूछा था, तो बी ये है स्टूडेंट और ए तो ये है, ये रहा ए, ठीक है। तो बी ए से गुजरती इस बिंदु पे गुजरती है, तो इस बिंदु पे पूछा था सी ने कितना दूरी तय कर लेती है सी, तो ए और बी इस बिंदु पे मिलते हैं, इस बिंदु पे सी यहाँ होता है, तो इधर दूरी पे लेके जाएंगे आठ से थोड़ा सा ऊपर होगा, तो आपको बताना है नाइन किलोमीटर स्टूडेंट। इसके बाद है नेक्स्ट सेवन्थ क्वेश्चन, बीस मीटर की ऊंचाई से एक गेंद को गिराया जाता है, यदि उसका वेग है दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण की दर से बढ़ता है तो किस वेग से धरातल से टकराएगी और कितने समय बाद वो धरातल से टकराएगी। तो क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन, एक गेंद है उसको 20 मीटर की ऊंचाई से गिराया जाता है पृथ्वी के धरातल पर, और जो नीचे गिरती है तो उसका एक्सीलरेशन 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है स्टूडेंट, और वो 20 मीटर की दूरी तय करती है। तो हमें ये चीज़ें दिया, ये चीज़ें दी हुई है, इसका मतलब प्रारंभिक वेग दिया है, कितना दिया हुआ है, प्रारंभिक वेग हम जीरो मान के चलेंगे, जीरो मीटर पर सेकंड है। ए जो है ना वो कितना है, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर है त्वरण। एस दूरी कित, किस, कितनी तय किया इसने, बीस मीटर का। तो हमें क्या निकालना है, अंतिम वेग निकालना है, यानी कि जब ये पृथ्वी के धरातल के बिल्कुल पास था ना तो इसका वेग जो है ना वो कितना था, और बताना है कि यहाँ से यहाँ तक आने में इसको कितना टाइम लगा। तो देखिए स्टूडेंट, गति के तीन समीकरण होते हैं, आपको पता है अच्छे से। ये रहे देखिए गति के तीन समीकरण हैं, इनमें से जो फॉर्मूला लगता है, यानी कि देख लीजिए कौन सा फॉर्मूला लगेगा, कैसे चेक करोगे। देखिए यहाँ हमें v निकालना है, ये चीज़ें दी हुई तो कौन सा फॉर्मूला है जिनसे ये चीज़ें हमारे पास दी हो और v आसानी से निकल जाए। तो ये रहा student third formula, two A S is equal to V square minus U square. हमें v निकालना है, u इसने दिया है, प्रारंभिक वेग जीरो लेके चलेंगे। यहाँ s जो है वो जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया बीस, a हमें दिया हुआ है दस, तो हम आसानी से ये फॉर्मूला पुट कर सकते हैं।
टू, ए का दस दिया हुआ त्वरण, एस जो है बीस मीटर की दूरी तय दिया हुआ है, वी स्क्वायर निकालना है, यू का वैल्यू जीरो। तो इस तरह से इसको सोल्व करोगे तो आपका वी स्क्वायर जो है जो फोर हंड्रेड आ जाएगा और वी जो है अकेला हमें वी चाहिए, वी निकालेंगे तो स्क्वायर हटेगा तो यहाँ रूट लग जाएगा, तो इसको सोल्व करेंगे तो बीस मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। तो आपका वी का वैल्यू आ गया बीस मीटर पर सेकेंड। इसके बाद है स्टूडेंट टाइम निकालना था, टाइम निकालने के लिए एक फॉर्मूला लगाएंगे। देखिए समीकरण होता है v is equal to U plus A T. इसमें देखिए v अभी निकाला है हमारे पास बीस, u जो है वो जीरो है, प्लस में a का वैल्यू टेन है, t हमें निकालना है तो आसानी से निकाल सकते हैं स्टूडेंट। T आ जाएगा हमारे पास टू सेकेंड, दो सेकेंड आ जाएगा। इस तरह से हम इस क्वेश्चन के अंदर v और t जो है आसानी से निकाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट एट्थ क्वेश्चन है। इसमें क्या पूछा है, किसी कार का चाल समय ग्राफ दर्शाया गया है इसमें। तो पहले मैं आपको बताना है पहले फोर सेकंड में कार ने कितना दूरी तय किया और उसको ग्राफ में छायांकित करके बताना है। तो मैंने आपको बताया था कोई भी इस तरह से ग्राफ दिया हो ना, इस तरह से ये ग्राफ दिया है तो इसके नीचे वाला जो क्षेत्र होता है ना वो इसके द्वारा तय की गई दूरी को दर्शाता है। तो फोर सेकंड की बात कर रहा है, ये चाल है, ये समय फोर सेकंड देख लीजिए zero two four, four second यहाँ होता है तो यहाँ से देखिए फोर सेकंड यहाँ, यहाँ होगा, यानी कि इसके नीचे वाला जो क्षेत्र है ना उसको छायांकित कर दीजिए फोर सेकंड तक, ये वाला छायांकित कर दीजिए। ये क्या दर्शाएगा, फोर सेकंड में तय की गई दूरी को दर्शाएगा। इसके बाद बी है, ग्राफ का कौन सा भाग कार की एक समान गति को दर्शाता है। एक समान गति का मतलब हो गया कि एक समान समय अंतराल में समान दूरी तय करे। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पे ये सिक्स सेकंड के बाद बिल्कुल लीनियर हो जाता है इस तरह से, यानी कि जैसे जैसे समय बढ़ता है चाल जो है ना आपका कांस्टेंट रहता है, एक जैसा रहता है। तो ये एक समान चाल का एग्जाम्पल है, एक साल एक समान चाल को दर्शाता है। तो आप बता सकते हो कि छः सेकंड के बाद कार जो है वो एक समान चाल को दर्शाती है। इसके बाद नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था संभव है तथा प्रत्येक के लिए एक उदाहरण दे। पहला है कोई वस्तु जिसका त्वरण नियत हो, यानी त्वरण तो उसका कांस्टेंट हो परंतु वेग जो है ना वो शून्य हो जाए। जैसे कोई भी चीज़ हम ऊपर से नीचे गिराते हैं ना स्टूडेंट, तो उसका वेग प्रारंभिक वेग जीरो होता है और बाद में त्वरण जो है ना वो कांस्टेंट हो जाता है, यानी कोई भी चीज़ नीचे गिरती है तो उसका जो त्वरण है वो स्थिर रहता है, यानी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे गिरती है। इसी तरह से किसी चीज़ को हम ऊपर फेंकते हैं तब भी क्या होता है स्टूडेंट, किसी चीज़ को ऊपर फेंकते हैं तो क्या होता है, उसका जो त्वरण है उसका जो वेग है वो लगातार कम होता जाता है, वेग कम होता जाता है। कि, किस कितना त्वरण होता है, माइनस का 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और धीरे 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 उस लास्ट में मैक्सिमम हाइट पे उसका जो वेग है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो ये दोनों एग्जाम्पल जो है आप इसमें बता सकते हैं। इसके बाद कोई वस्तु किसी निश्चित दिशा में गति कर रही हो और उसका त्वरण उसके लंबवत हो, तो देखिए कोई वस्तु अगर इस तरह से वृत्तीय पथ पर गतिमान है ना, तो किसी भी बिंदु पर हम चेक करेंगे ना कि कि ये किस दिशा में गति कर रही है वेग, तो इस तरह से सर्कल पर, पर वेग निकालना हो ना किसी भी टाइम पर, यहाँ पर किसी भी बिंदु पे, तो हम क्या करते हैं इस तरह से एक लंबवत जो जो है ना वो लेते हैं, इस तरह से एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं स्टूडेंट, ठीक है। और ये कह रहा है कि किस दिशा में गति करे तो उसका तम त्वरण लंबवत होगा, तो ये क्या हो गया वेग का दिशा। तो जो कोई भी सर्कल में कोई बॉडी मूव कर रही है तो उसका जो त्वरण होगा वो वेग के लंबवत होगा, यानी कि उसके सेंटर की तरफ होगा स्टूडेंट। तो ये कंडीशन होती है जिसके अंदर ये होता है। इसके बाद है टेंथ, एक कृत्रिम उपग्रह दिया हुआ है जिसका त्रिज्या दिया हुआ ये है, वृत्ताकार कक्ष में घूम रहा है, यदि 24 घंटे में पृथ्वी की परिक्रमा करता है तो उसकी चाल बतानी है। तो चाल के लिए फॉर्मूला होता है स्टूडेंट, चाल इज इक्वल टू होता है दूरी बटे में समय। तो पहले आपको निकालना पड़ेगा कि इसने कितनी दूरी तय तय किया। दूरी का मतलब समझते हो, दूरी कैसे निकालोगे, जैसे ये कोई इसका पाथ है जिस पे परिक्रमा कर रहा है वृत्तीय पाथ, तो यहाँ से चलना स्टार्ट किया वापस यहाँ तक आ जाता है। तो एक चक्कर लगाने में इसने जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया ना दूरी, वो क्या होता है इसका परिधि। तो इसकी पहले क्या निकालेंगे, इसकी परिधि। परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. तो टू पाई आर इसकी जो चाल क्या होता है दूरी बटे समय, दूरी की जगह हमने लिख दिया टू पाई आर. और टाइम कितना लगा चौबीस घंटे, तो टाइम चौबीस घंटे, इसको सोल्व करोगे तो आपका आ जाएगा three point zero seven kilometre per second. और ये आ गया आपका जो है उपग्रह की चाल आ गई स्टूडेंट। तो ये थे हमारे चैप्टर गति के क्वेश्चन, जो आपका एक्सरसाइज के टेंथ क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हो गए स्टूडेंट।